सात्यों देश के मिर्डर क्लास के साथ कॉंग्रेस की दुश्मन ही रही है लेकिन ये बात पहले में चर्चा नहीं रही है लेकिन अब कॉंग्रेस ने खुल कर कह दिया है कि वो देश के मद्दमर को लालची मानती है स्वारती मानती है उनका manifesto देखिए Congress का संक ये डिंडोरा पत्रा डकोषला पत्रा पचास पन्नों का उनका डकोषला पत्रा है एक बार भी Middle Class मद्दिंबर्ख शब्द नहीं है उसमें आप गुने का रहे क्या आप मुझे पता ही आप गुने का रहे क्या इस देश ने आपके लिए सोचना चाह है राजनीतिक दलों नहीं आपके लिए सोचना चाहिए आपके सपनों पर सोचना चाहिए इनको परवाई। उनको तो लगता है Middle Class की कोई जरूत नहीं है वह इसलिए Middle Class पर आप के खुले आम कह रहे हैं कि हम जो योजनाय लाए एंग के मिल्स वाले कह रहे हैं हम जो योजनाए लाए हैं उसको पूरा करने के लिए मिल्ल क्रास पर दो गुना चार गुना टैक्स लगाने की दिशा में जाएंगे कि अगर मिल्ल क्रास खतम हो जाएगा तो यह देश कभी आगे नहीं बढ़ेगा लिख करके रखो देश आगे बढ़ रहा है यह मद्यमबर के लोगों की मेहनत से बढ़ रहा है मिल्ल क्रास से कॉंग्रेश की दुश्वन ही है इसलिए जब जब कॉंग्रेश आती है आपने देखा होगा जब जब कॉंग्रेश आती है महंगाई लेकर के आती है कॉंग्रेस के शासन में दस प्रतिशत की दर से महंगाई बढ़ रही थी जिसको हमने चार प्रतिशत से नीचे रखा है इतना ही नहीं पी एम आवास योजना के तहट पहली बार मिलल क्रास के लिए होम लोन में छुट दी आज मिलल क्रास को होम लोन पर 5-6 लाख रुपे तक की बचत हो रही है एजुकेशन लोन पर पहले जो ब्याद लगता था 15 प्रतिशत से हमने आज कम किया लगब 11 प्रतिशत कर दिया है इतना ही नहीं दवाया सस्ती की गई है हाट और नी सरजरी 70-80 प्रतिशत तक सस्ते हुआ है देश का मद्यमवर्ग देश का इमानदर करदाता अच्छी सड़के चाहता है ट्रांसपोर्ट की स्वैतर सुविदाएं चाहता है आधुनिक इनफास्रक्टर चाहता है बीते 5 वरसों में हमने इस और पुरा ध्यान दिया है लोगों के जीवन भर की कमाई किसी गल पर अपना फैट मिले उसके लिए हमारी सरकार ने रेरा कानून भी बनाया है आज देश के 30,000 से ज्यादा प्रोजेक्ट इसमें रजिस्टर हुए है